अरे साथियों नमस्कार और एक बार आपका पुनः स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। आज हम विश्व प्रसिद्ध पर्यटक स्थल औली का भ्रमण करने वाले हैं और इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे कि औली कहाँ है, कब यहाँ आया जा सकता है, रहने की खाने की क्या व्यवस्थाएं हैं। तो ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है, तो इसलिए आप वीडियो में अंत तक अवश्य बने रहें। औली जो कि विश्व प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है, वह उत्तराखंड के चमोली जनपद में अवस्थित है और चमोली जनपद में जोशीमठ शहर से 10 किलोमीटर की दूरी पर औली अवस्थित है। इसकी जो ऊंचाई है समुद्र तल से वो 2800 मीटर यानी कि लगभग 9200 फीट के आसपास बैठती है। यहाँ जाने के लिए आप सड़क माध्यम से और जोशीमठ से रोपवे के माध्यम से भी आप यहाँ आ सकते हैं। और अगर आप अधिक धन व्यय कर सकते हैं तो वैसे हेलीकॉप्टर की कोई व्यवस्थाएं नहीं है, किंतु बीच में एक बहुत बड़ा विवाह यहाँ हुआ है तो उस विवाह में हेलीकॉप्टर से भी लोग यहाँ पहुँचे थे। तो इसलिए संभव है कि आपके पास अगर धन खर्च करने के लिए है तो आप हेलीकॉप्टर के माध्यम से भी यहाँ जोशीमठ तक तो आप हेलीकॉप्टर के माध्यम से पहुँच ही सकते हैं। इसके बाद अगर बात करें औली क्यों आए, क्या आपको विशेष औली में देखने को मिलेगा, तो औली एक स्की रिसोर्ट है और सर्दियों में शीतकालीन क्रीड़ा स्थल औली को कहा जाता है। और पहले तो व्यवस्थाएं दुरुस्त नहीं थी, किंतु अब लगभग चार पाँच हजार अतिथियों के ठहरने की व्यवस्था या पर्यटकों के ठहरने की व्यवस्था आपको जोशीमठ से ऊपर औली, सुनील इस मार्ग में आराम से मिल सकती है। इसके अतिरिक्त जोशीमठ शहर में आप आराम से अपना यात्री विश्राम कर सकते हैं। काफ़ी अधिक शहर लोगों के रहने की व्यवस्था जोशीमठ में आपको मिल जाती है। औली एक ऐसा पर्यटक स्थल है जहां प्रकृति ने अपने आप को इस रूप में बिखेरा है। आप औली की ढलानों में बर्फ की चादरों को सर्दियों में दिसंबर 25 तारीख के पश्चात और फरवरी माह तक आराम से देख सकते हैं। बहुत कम ही ऐसा होता होगा कि इस दौरान आपको बर्फ़ देखने को न मिले। अभी हम आगे वीडियो में आप देखेंगे कि औली में आपको बर्फ़ की चादर बड़ी आसानी से देखने को मिल जाएगी। इस बीच आप वीडियो में देख रहे होंगे कि काफ़ी सारे पर्यटक स्थल इस दरमियान रास्ते में हैं।
इसके बाद बात करें औली पहुँचे कैसे, तो आप औली ऋषिकेश से लगभग 300 किलोमीटर आपका औली पड़ता है। तो ऋषिकेश से देवप्रयाग, श्रीनगर, रुद्रप्रयाग, कर्णप्रयाग, चमोली होते हुए आप आराम से जोशीमठ आ सकते हैं। और जोशीमठ पर आकर आप निजी वाहन के माध्यम से या टैक्सी बुकिंग कर या रोपवे के माध्यम से औली पहुँच सकते हैं। औली जोशीमठ से रोपवे की व्यवस्था है और एशिया का सबसे बड़ा व विश्व का दूसरा सबसे बड़ा रोपवे औली को माना जाता है। इस दरमियान आप रास्ते में अगर सर्दियों के दिनों में आ रहे हैं तो पाले का बड़ा खतरा रहता है, तो इसलिए आप लोगों को से विशेष निर्देश है कि वाहन को सावधानी पूर्वक चलाएँ ताकि किसी बड़ी दुर्घटना या कोई दुर्घटना से आप बच सकें। आप वीडियो में देख सकते हैं कि नीचे जोशीमठ शहर आपको दिख रहा होगा। काफ़ी सुंदर शहर जोशीमठ शहर है। औली में रात्रि विश्राम की अगर आप सोच रहे हैं तो आप अपने टेंट के माध्यम से नाइट जो कैंप लगते हैं उसके माध्यम से वहाँ रह सकते हैं, या फिर बहुत सारे गेस्ट हाउस औली में हैं, आप उन गेस्ट हाउसों में भी अपना यात्री विश्राम कर सकते हैं। और अगर आपको वहाँ रात्रि विश्राम की जो व्यवस्थाएँ हैं दुरुस्त न मिले तो आप वहाँ से नीचे आते हुए बहुत सारे गेस्ट हाउस, टेंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। जो सामने आप देख रहे होंगे वो हाथी पर्वत है और आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि चारों ओर बर्फ़ की चादरें किस प्रकार बिखरी हुई है। औली के लिए औली आने का सबसे उत्तम समय है वह लगभग दिसंबर 25 तारीख के पश्चात और फरवरी मार्च माह तक है। इस दौरान आप औली में बर्फ़ का आनंद ले सकते हैं, क्योंकि इसके अतिरिक्त आप अगर औली आते हैं तो क्योंकि ढलान वाली बर्फ़ की ढलान उस दौरान आपको देखने को नहीं मिलेगी और औली बड़ा सूना सूना उस दौरान लगता है। वैसे पर्यटक इस दौरान भी औली आते हैं और औली की प्राकृतिक छटा को निहारते हैं, किंतु जो आनंद आप दिसंबर जनवरी माह में प्राप्त करते हैं वो आपको अन्य महीनों में देखने को नहीं मिलता है। आप देख सकते हैं वीडियो में कि औली में इस समय बर्फ़ पड़ी है, तीन चार इंच बर्फ़ इस दौरान भी औली में बिखरी हुई है। तो अगर आप मन बना रहे हैं तो आसानी से दो दिन की छुट्टियाँ आगे पड़ रही है क्रिसमस के दौरान, तो आप औली आ सकते हैं। अब अगर यहाँ रात्रि विश्राम का जो किराया है उसकी बात करें तो वो पर्यटकों की जो भीड़ है उस पर डिपेंड करता है, क्योंकि किसी भी प्रकार की सरकार के माध्यम से कोई नियम कानून नहीं बनाए हुए हैं। तो आपको हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार, सात हज़ार जितना भी आप वहन कर सकते हैं, रूम की क्वालिटी के हिसाब से आपको रूम्स मिल जाते हैं। गढ़वाल मंडल विकास निगम का ये बड़ा सा पर्यटक आवास गृह यहाँ अवस्थित है, जिसमें कि आप देख सकते होंगे कि लगभग तीन चार सौ लोगों के रहने की व्यवस्थाएँ बड़ी आराम से हो जाती है। अब आप बड़े प्यार से औली के दृश्य का आनंद लीजिए। जो दूर आपको चोटियाँ दिख रही है, इसमें नंदा घुघुटी, इसके अतिरिक्त पर्वत आदि आपको दूर दिखाई दे रहे होंगे। आप देख सकते हैं कि बड़ी ही आसानी से टेंट की व्यवस्थाएँ आपको यहाँ दिख रही होगी। आप यहाँ आकर प्रकृति का बड़ी मनोरंजन तरीके से लुत्फ़ ले सकते हैं। ये चेयर लिफ्ट है, इसके माध्यम से औली से ऊपर अगर आप जाना चाहते हैं तो चेयर लिफ्ट के अगर आप बस या अपनी प्राइवेट कार के माध्यम से औली आ रहे हैं तो यहाँ से आप इस चेयर लिफ्ट से ऊपर जहाँ से औली में स्कीइंग प्रारंभ होती है उस स्थान तक जा सकते हैं। इसके ऊपर भी gorshow bugyal नामक स्थान है, जहाँ तक पर्यटक बड़ी आसानी से पहुँच सकते हैं। खच्चर की व्यवस्थाएँ आपको औली इस रोपवे स्थान से प्राप्त हो जाती है और खच्चर के माध्यम से भी आप औली से ऊपर gorshow bugyal पहुँच सकते हैं। तो ये देखिए, ये सामने घोड़ी पर्वत दिख रहा है, नंदा घुघुटी। तो साथियों, मुझे उम्मीद है कि हर बार की तरह यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य करें। चैनल पर बने रहने के लिए और बार-बार आकर मेरे वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।